Hello and welcome everyone to another new episode और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे five things that we can do during lockdown हर कोई lockdown में घर पे कैद है और घर पर ही बैठे बैठे बहुत बोर लग रहा है। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ पाँच वो चीज़ें जो आप lockdown के दौरान कर सकते हैं, जिससे आपका टाइम आराम से बीत जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कब ये टाइम बीत गया और आपका lockdown बहुत अच्छा जाएगा। Before starting this video I will request you all to please subscribe my channel for awesome content it's hundred percent free है। ये पूरी तरीके से फ्री है, आप सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद एक तीन ऑप्शन आता है, बेल वाला आइकन दबाइए, सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मेरे चैनल पे मैं ऑसम कंटेंट डालता रहता हूँ तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना कंपलसरी है। And this video is specially for everyone who are lockdown in home, so share this video with all. So let's start start करते हैं हमारा वीडियो। पहली चीज़ lockdown के दौरान जो आप कर सकते हैं वो है रीडिंग। आप किताबें पढ़ सकते हैं। किताबें पढ़ के आपकी दो चीज़ें सुधरेगी, एक तो आपका रीडिंग स्किल सुधर जाएगा और आपका जो मेमोरी पावर है वो भी थोड़ा बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपका टाइम पास होगा। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके पास घर पे किताबें नहीं होती है पढ़ने के लिए। नॉर्मली स्कूल के बुक्स और यही सब किताबें, कॉलेज के बुक्स है, टेक्स्ट बुक्स है, तो उससे हट के अलावा, उसके अलावा भी अगर आपको बुक्स पढ़ना है तो टेंशन मत लीजिए। मैं आपके लिए कुछ वेबसाइट्स लाया हूँ, जिन वेबसाइट्स पे विजिट करके आप फ्री में इंग्लिश short stories पढ़ सकते हैं। पहला वेबसाइट जो है वो है your story club dot com. यहाँ पे आपको लोकल एडिटर्स जो होते हैं या जो लोकल राइटर्स होते हैं, uh, उन वो लोग अपनी स्टोरीज पब्लिश करते हैं। बहुत ही सिंपल एंड इजी लैंग्वेज में होता है स्टोरीज, तो वहाँ पे जाके आप स्टोरीज पढ़ सकते हैं। दूसरी वेबसाइट है इलेक्ट्रिक लिटरेचर डॉट कॉम। यहाँ पे बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल के या जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनके जो कंटेंट राइटर्स होते हैं वो लोग अपना पब्लिकेशंस यहाँ पे पब्लिश करते हैं। यहाँ पे आपको नॉर्मली स्टोरीज तो पढ़ने नहीं मिलेगी, लेकिन लाइफ एक्सपीरियंसेस और टूर्स एंड ट्रैवल गाइड ये सब पढ़ने मिलेंगे। न्यूयॉर्कर डॉट कॉम, यहाँ पे बहुत ही फेमस राइटर जो कि बेस्ट सेलर होती है, जिनकी किताबें मार्केट में बहुत अच्छा नाम कमाती है और बहुत ज़्यादा बिकती है, वो राइटर अपनी छोटी-छोटी स्टोरीज इस वेबसाइट पे पब्लिश करते हैं, आप फ्री में पढ़ सकते हैं। गुटनबर्ग डॉट ओ आर जी, ये एक प्रोजेक्ट है, ये एक वेबसाइट है जो बहुत सारे वेबसाइट का लिंक आपको देता है। आ, मतलब ये खुद में एक लाइब्रेरी है, ऑनलाइन लाइब्रेरी आप बोल सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग स्टोरीज और उनके किताब और जो भी कुछ है इस वेबसाइट में आपको सारा सब कुछ मिल जाएगा। फेमस जो पुराने किताब होते हैं जिनमें बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज होती है, बहुत कुछ फेमस बुक्स होते हैं जो आपको बहुत टाइम से पढ़ना था, किसी के मुंह से आपने इस किताब का नाम सुना होगा लेकिन पढ़ने नहीं मिला, आप इस gutenberg.org पे जाकर उस बुक को सर्च कर सकते हो और फ्री में डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। बेस्ट पार्ट इज, एक बार डाउनलोड करने के बाद ये बुक आपको ऑफलाइन अवेलेबल हो जाता है। अब ये जो वेबसाइट है storyweaver.org.in, यहाँ पे आपको हिंदी स्टोरीज मिलेंगी। बहुत से लोग होते हैं जिन्हें इंग्लिश पढ़ने में दिक्कत आती है, तो वो लोग इस वेबसाइट पे जाकर हिंदी में भी स्टोरीज को रीड कर सकते हैं। सेकेंड थिंग जो lockdown के दौरान आप कर सकते हैं वो है वॉचिंग मूवीज़। आप मूवीज़ देख सकते हैं। अब क्या होता है, टीवी देख के आपको बोर फील हो रहा होगा क्योंकि टीवी में हमारे हिसाब से मूवीज़ नहीं आती है। तो मूवी देखने का एक बहुत अच्छा सोर्स है नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, ऐसे कुछ ऑनलाइन वेब प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप मूवीज़ देख सकते हो, बट वहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन लेना होता है। मैं आज आपको कुछ ऐसी मूवीज़ के बारे में बताऊंगा जो आप 100% फ्री ऑन यूट्यूब जाकर देख सकते हो। पहली मूवी है ratsasan. ये तमिल साउथ की मूवी है जिसको हिंदी में डब किया गया है। हिंदी में इसका नाम है main hoon dandadhikari। बहुत ही ऑसम मूवी है और इतना सस्पेंस भरा है इस मूवी में। इस मूवी की स्टोरी हर एक मिनट में चेंज होती है। दरअसल ये मूवी बेस्ड है एक सीरियल किलर के ऊपर जो एक के बाद एक सीरियल किलिंग करते जा रहा है और पुलिस के लिए कुछ क्लूज छोड़ते हुए जाता है। अब इस मूवी को देखते हुए आपको ऐसा फील होगा कि आप खुद एक डिटेक्टिव बन गए हो और इस केस की छानबीन कर रहे हो। मूवी के एंड में सीरियल किलर की, सीरियल किलर के बारे में जो बताया गया है कि वो ऐसा क्यों करता है, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप सोच भी नहीं सकते इतना इंटरेस्टिंग है। मूवी का प्लॉट बहुत शानदार है। इन सारे मूवीज़ का लिंक जो आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये जो मैंने यूट्यूब का लिंक दिया है, ये आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मिलेगा। मेरे वीडियो में मैं जो डिस्क्रिप्शन दूंगा वहाँ पे भी ये सारे लिंक अवेलेबल होंगे। तो वीडियो के बाद डिस्क्रिप्शन देखिए और डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके आप ये मूवी देख सकते हैं। दूसरी सबसे बेस्ट फिल्म है awe। इसका नाम है awe, लेकिन इसको हिंदी में डब किया गया है और हिंदी में इसका नाम है antaryudh। 2010 में हॉलीवुड मूवी रिलीज हुई थी इंसेप्शन, जो कि इतनी बढ़िया थी कि आप एक बार देखने के बाद इस मूवी को भूल नहीं सकते हो। Same way south Indian director ने ये मूवी बनाया है। सेम आप बोल सकते हैं थोड़ा बहुत इंसेप्शन जैसा है। इसकी स्टोरी इतनी खास है, इसका प्लॉटिंग इतना खास है कि एक ही मूवी में आपको पांच छह अलग अलग स्टोरीज देखने मिलेगी और सारी स्टोरीज का कनेक्शन लास्ट में एक सिंगल कैरेक्टर के साथ होगा। ये स्टोरी इतनी खास है कि आप बिल्कुल भी इसका एंडिंग जज नहीं कर सकते और जब आप एंडिंग देखेंगे आप सरप्राइज्ड हो जाएंगे। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उसके बाद जो मूवी है वो है anukul।
anukul अपने टाइम से बहुत आगे की मूवी है और इस मूवी को बेस्ड इस मूवी को बनाया गया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे टॉपिक के ऊपर। इन फ्यूचर ऐसा वक्त आएगा जब इंसान ह्यूमनॉइड रोबोट्स का यूज़ करेंगे और वो रोबोट्स हूबहू इंसान जैसा दिखेंगे, जिसके लिए मंथली पेमेंट देना पड़ेगा उस रोबोट का। ऐसा ही टॉपिक को लेकर इस मूवी को बनाया गया है। It's a short film. Normally ये ज़्यादा बड़ा मूवी नहीं है, आधे घंटे के अंदर की मूवी है ये। बहुत ही डीप टॉपिक इसके अंदर बताया गया है। बहुत ही अच्छा एक short film अगर आप बहुत टाइम से देखना चाहते हैं तो ये मूवी आप देख सकते हैं। Next film is gutthi. Gutthi का मतलब होता है रिडल। यस, ये मूवी भी आपको एक रिडल बताती है और जिस रिडल का आंसर इसी मूवी के एंडिंग में छुपा हुआ है। ये मूवी इतनी सस्पेंसफुल है कि आप इसका एंडिंग इमेजिन भी नहीं कर सकते हो। उसके बाद हम सब का फेवरेट जॉनर जो होता है हॉरर जनरे से रिलेटेड ये मूवी है, error 404। यस, ये मूवी बहुत ही अंडररेटेड हिंदी मूवी है। Uh, कब रिलीज हुई थी किसी को नहीं मालूम, लेकिन ये फ्रीली अवेलेबल है यूट्यूब पे। हॉरर मूवीज़ में नॉर्मली भूत दिखाया जाता है, लेकिन इस मूवी में भूत नहीं दिखाया गया है। फिर भी घोस्ट जैसे कंसेप्ट को बहुत रियलिस्टिक वे में एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। तीसरी चीज़ जो आप कर सकते हो वो है learn free online courses. आप फ्री में ऑनलाइन कोर्स सीख सकते हो। पहला साइट जो मैं आपको रेकमेंड करता हूँ वो है मेमोरी डॉट कॉम। अब इस साइट में दो सेक्शन है। आप खुद भी अपना, आपके अंदर जो भी टैलेंट है इसको आप शोकेस कर सकते हो इस वेबसाइट पे। आपको जो भी चीज़ आती है वो आप दूसरों को सिखा सकते हो। और इसमें एक दूसरा सेक्शन है जहाँ पे जाके आप कुछ भी सीख सकते हो। अब इस वेबसाइट की खास बात यह है, यहाँ पे आके आप अलग-अलग लैंग्वेजेस सीख सकते हो। You can learn Spanish, Germany, French, हर तरीके की अलग-अलग लैंग्वेजेस आप सीख सकते हो। दूसरा वेबसाइट है Udemy dot com. Udemy dot com Unacademy का ही एक वर्जन है। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे बेस्ड होता है, लेकिन यूडेमी पूरा का पूरा फ्री है। यहाँ पे आप कंप्यूटर के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख सकते हो, C, C plus plus, JavaScript, dot net और भी बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज फ्री में सीख सकते हो। कुछ कोर्सेज है जिसमें सर्टिफिकेशन भी आपको मिलेगा, ऑनलाइन सर्टिफिकेशन कोर्सेज भी है और ये पूरी तरीके से फ्री है। चौथी चीज़ जो आप कर सकते हो वो है be on social media and write interesting post. आपके अंदर बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो आ जाइए सोशल मीडिया पे। अ, बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, ट्विटर है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है। ऐसी जगह पर आइए और अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छे फोटोज़ पोस्ट कीजिए एंड स्टोरीज और शेयर योर एक्सपीरियंसेस। आपने कभी कोई चीज़ एक्सपीरियंस की होगी और उस एक्सपीरियंस को लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो this is the best platform, social media, और इसके ज़रिए आप लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंच सकते हैं।
लास्ट चीज़ जो है वो आप कर सकते हो लर्न कुकिंग आप घर बैठ के कुकिंग सीख सकते हो। अब इसके लिए मैं रेकमेंड करूँगा best teacher will be your mother आप मम्मी से सीख सकते हो कुकिंग के अलग अलग टेक्निक्स और मम्मी के साथ कुकिंग में उनका हाथ भी बटा सकते हो और उनसे कुछ टिप्स एंड टेक्निक्स सीख सकते हो कुकिंग के। ये आपको सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाएगा। कभी आप अकेले कहीं पर रह, रहने को अगर आपका ऐसा सिचुएशन हो जाए कि आप कहीं पे हॉस्टल पे आपको रहना पड़े तो वहाँ पे अगर आप कुकिंग सीख लेते हो तो आपको बहुत मदद मिलेगी। आप अकेला खाना बनाकर खा सकते हो। सो फ्रेंड्स आई होप आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। So what are you waiting for share it with all your friends and make some new plans आप नया प्लान बनाइए। आपको पाँच आइडियाज़ मैंने दे दिए हैं जो आप lockdown के टाइम पे कर सकते हैं।